नमस्कार साथियों, GURUKRIPA CLASSES के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल में मैं धर्मेंद्र फौजदार आपका फिर से स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, राजस्थान के भूगोल की सीरीज में हमारा टॉपिक चल रहा था राजस्थान की नदियां, और हम राजस्थान के अपवाह तंत्र के बारे में हम पढ़ रहे थे। और राजस्थान की नदियों के बारे में मैंने आपको पिछले दो पार्ट जो बताए हैं वहां से आगे आज हम इस टॉपिक में बढ़ते हैं। मैंने जैसा कि आपको बताया कि राजस्थान में तीन प्रकार का अपवाह तंत्र है: अरब सागर की ओर जल ले जाने वाली नदियां, बंगाल की खाड़ी की ओर जल ले जाने वाली नदियां और आंतरिक प्रवाह की जल और जल ले जाने वाली आंतरिक प्रवाह की नदियां जो राजस्थान से बाहर अपना जल नहीं ले जाती हैं। तो इसी सीरीज में हम अरब सागर की ओर जल ले जाने वाली नदियों पर अध्ययन कर रहे थे। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अरब सागर की ओर जल ले जाने वाली नदियां कौन कौन सी हैं, तो पिछले पार्ट में मैं आपको एक ट्रिक बता चुका हूं कि उस ट्रिक से हम अरब सागर की ओर जल ले जाने वाली सभी नदियों को याद कर सकते हैं। उसकी ट्रिक मैंने आपको बताई थी कि सालू की माँ पश्चिमी बनास में सोजा। तो थोड़ा सा चर्चा करते हैं उस पर और उसी टॉपिक को आज हम आगे बढ़ाएंगे। हम एक लूनी नदी और उसकी सहायक नदी यानी लूनी तंत्र को कंप्लीट कर चुके हैं और आज हम लूनी के बाद अगली जो नदी है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। और आज इस टॉपिक पे ही अरब सागरीय जो नदियां हैं वो सब खत्म हो जाएंगी। तो आज हम दोस्तों अरब सागर की ओर जल ले जाने वाली नदियों को आगे बढ़ाएंगे। तो बहुत आसान है, ध्यान रखना है, अरब सागर की ओर जल ले जाने वाली नदियां जो हैं, इसमें मैंने आपको बताया था कि अरब सागर की ओर जल ले जाने वाली नदियों को हमें याद करना है, तो उसके लिए मैंने आपको एक छोटी सी ट्रिक बताई थी और इस ट्रिक से आप आसानी से अरब सागर की ओर जल ले जाने वाली नदियों के नाम याद कर सकते हैं। मैंने आपको ट्रिक बताई थी कि सालू की माँ सालू की माँ पश्चिमी बनास में सोजा। आपको याद हो गई होगी अगर आपने पहला पिछला पार्ट इसका देखा होगा तो, कि पश्चिमी बनास में सोजा, सालू की माँ पश्चिमी बनास में सोजा, ये मैंने आपको ट्रिक बताई थी। अगर आपको ये लाइन याद हो गई तो आपकी अरब सागर की ओर जल ले जाने वाली सभी नदियां कंप्लीट हो जाएंगी, जिनमें मैंने आपको बताया था साबरमती नदी, लूनी नदी, माही नदी, पश्चिमी बनास नदी, सोम नदी और जाखम नदी, ये नदियां थी दोस्तों। इनमें से हम लूनी जो सबसे बड़ी नदी थी इस अरब सागर की ओर जल ले जाने वाली राजस्थान की नदियों में, उसको हम कंप्लीट कर चुके थे और आज हम बची हुई नदियों पे हम चर्चा करेंगे साथियों। इनमें चार नदियां जो हैं वो प्रमुख हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया सा से कौन सी नदी है, साबरमती नदी, लू से कौन सी है साथियों, लूनी नदी, मा से है माही नदी पश्चिमी बनास से कौन सी है साथियों? पश्चिमी बनास नदी। पश्चिमी बनास से पश्चिमी बनास नदी। सो सो से है साथियों सोम, सोम नदी यानी कि, और जा से है जाखम, सोम और जाखम, जा से जाखम नदी। ये नदियां इस ट्रिक से निकलेंगी और उसमें से भी ये जो सोम और जाखम जो है ना, ये किसकी ही सहायक नदियां हैं? माही की ही सहायक नदियां हैं। इनमें इन्हें हम माही के साथ ही पढ़ लेंगे। तो अलग से केवल हमें चार, साबरमती, लूनी, माही और पश्चिमी बनास, इनमें से हमें चार पढ़नी है दोस्तों। तो इनमें दो जो लूनी जो नदी है वो हम कंप्लीट कर चुके हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि पिछले पार्ट में जैसे मैंने राजस्थान के बारे में आपको यहाँ पर जिस तरीके से बताया कि राजस्थान में जो नदी तंत्र है वो किस तरीके से यानी हमें लेके चलना है, मैंने आपको इस तरीके से बताया था। तो इसमें मैंने आपको एक नदी तंत्र, इसमें से लूनी नदी बता दी थी दोस्तों। तो इधर मैंने आपको बताया कि ये जो अरब सागर की ओर जल ले जाने वाली नदियां हैं, तो ये भी दो पार्ट मैंने आपको बताए थे कि ऊपर वाला जो पार्ट है वो है कच्छ का रन, कच्छ का रन, और नीचे वाला जो पार्ट है वो कौन सा है दोस्तों? खंबात की खाड़ी। ये दोनों के दोनों जो पार्ट हैं ये किसकी ही पार्ट हैं? अरब सागर की ही। तो आपको ध्यान रखना है ये चार नदियां हैं, साबरमती, लूनी, माही और पश्चिमी बनास, ये अरब सागर में गिराएंगी, लेकिन अरब सागर में से या तो कच्छ के रन में जाएंगी या खंबात की खाड़ी में जाएंगी। वो मैं पिछले पार्ट में आपको बहुत अच्छे तरीके से बता चुका हूं। तो इसी तरीके से आपको यहाँ भी याद रखना है, जैसे कि चार नदियां हैं। नंबर एक हमने लूनी नदी यहाँ से कर ली थी दोस्तों। लूनी नदी का मैंने आपको बता दिया है पिछले पार्ट में, लूनी और उसकी सहायक नदियां कंप्लीट हैं, आप एक बार वीडियो देखें। तो लूनी नदी अजमेर की नाग पहाड़ियों से निकलकर अजमेर, नागौर, नागौर के बाद यानी कि पाली, पाली के बाद जोधपुर, जोधपुर के बाद बाड़मेर और बाड़मेर के बाद जालौर, इस तरीके से जाती है। तो इस तरीके से जाकर गुजरात में चली जाती है। कौन से क्षेत्र में गई? कच्छ के रन में चली जाती है। आज हम चर्चा करेंगे लूनी के बाद में माही नदी की। तो दोस्तों देखें, मैं यहाँ पे शॉर्ट में बता रहा हूँ क्योंकि आपको बड़े स्तर पर लेके चलने वाला हूँ। माही नदी को हम यहाँ से निकालेंगे विंध्याचल की पहाड़ियों से, जैसे मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। और इस तरीके से ये नदी यहाँ और उल्टे अंग्रेजी के उल्टे बी आकार के समा इस तरीके से कहाँ चली जाएगी? खंबाती खाड़ी में। यानी कि दोस्तों लूनी गई, माही गई, अब बची कौन कौन सी? साबरमती और पश्चिमी बनास नदी। तो इनमें से भी ध्यान रखना है क्योंकि चार नदियां हैं, चार नदियों में से दो जाएंगी कच्छ के रन में और दो जाएंगी खंबात की खाड़ी में। तो समझ लें कौन कौन सी जाएंगी, यही इंपॉर्टेंट है। तो देखिए इसमें से एक तो है साबरमती और एक है पश्चिम बनास, दो हमारी कंप्लीट हो गई, लूनी और माही। अब देखो ऊपर कौन सी नीचे कौन सी, ये ध्यान रखना है। तो अपन किसको याद करेंगे? पश्चिमी बनास को, यानी पश्चिमी बनास को पश्चिम में ले जाओ।
ये तो दक्षिण हो जाएगा, हम पश्चिम में ले जाएंगे। ऊपर वाली जो होगी ना, यानी ऊपर वाले में जाएगी वो पश्चिमी बनास जाएगी। पश्चिमी जो बनास नदी है दोस्तों, ये पश्चिमी बनास नदी, पश्चिमी बनास नदी का उद्गम होगा सिरोही से। कहां से होगा? सिरोही से। नया सानवरा गांव की पहाड़ियां हैं सिरोही में, और यहां से निकलकर और ये ऊपर वाले हिस्से में ही चली जाएगी। मैं विस्तार से बताऊंगा, लेकिन अभी यहाँ शॉर्टली बता रहा हूँ कि ये यहाँ पर यानी कि नया सानवरा गांव से निकलेगी और ये कच्छ के रण में चली जाएगी। बची कौन सी दोस्तों? साबरमती नदी। ये जो साबरमती नदी है ये उदयपुर से निकलेगी। कहां से निकलेगी? उदयपुर से। और उदयपुर से निकलकर और ये इधर आ जाएगी, आपको ध्यान रखना है। तो मैंने आपको जो बताया है कि चार नदियां, दो नदियां ऊपर वाले में और दो नदियां जाएंगी नीचे वाले में। तो ध्यान रखें कौन कौन सी नदी, लूनी, लूनी और पश्चिमी बनास। बस यही अगर आप सीख गए ना तो ये नदियां आपकी खत्म हो जाएंगी, यहीं पे समाप्त है। तो यहाँ लूनी और पश्चिमी बनास ये कच्छ के रण में गई हैं साथियों। ये हो गई आपकी माही और ये हो गई आपकी कौन सी नदी, ये साबरमती नदी। कौन सी नदी? साबरमती नदी, ठीक है ना। आपको ये याद रखना है कि दो नदियां खंबात की खाड़ी में जाएंगी, ये दो नदियां कच्छ के रण में, लेकिन टोटल मिला के ये अरब सागर में ही जानी है। तो हम लूनी को कंप्लीट कर चुके थे, आज हम चर्चा करेंगे एक बड़ी नदी माही नदी के बारे में। तो दोस्तों ये हमारा राजस्थान है और इस राजस्थान में हमें नदियां पढ़नी है। तो जैसा कि मैंने आपको यहां तक बता दिया, अब इसको मैं मिटा देता हूं, आप एक बार डायग्राम बना लेना। इस तरीके से ये चार नदियां यानी जानी है हमारे पूरे टॉपिक में। एक लूनी हो गई, दूसरी पश्चिमी बनास हो गई, तीसरी यहाँ पे हम साबरमती, और ये चौथी जो आ रही है ये माही नदी आ रही है। इसी राजस्थान में होकर दोस्तों हम बात करेंगे तो राजस्थान जो है उत्तरी गोलार्ध में आता है और उत्तरी गोलार्ध में जो साढ़े तेईस डिग्री जो अक्षांश रेखा है वो निकल कर जाती है दोस्तों इस तरीके से, ठीक है। ये हमारी कौन सी रेखा है? कर्क रेखा। आपको ये भी ध्यान रखनी है, माही नदी में काम आने वाली है, ठीक है, कि कर्क जो रेखा है, कर्क रेखा हमारे दक्षिणी राजस्थान को टच करके निकलती है, बांसवाड़ा जिले के मध्य में होकर जाती है। तो ये हमारे साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा कर्क रेखा है, जो काम आएगी कौन सी नदी में? माही नदी में, क्योंकि ये इसको दो बार काटने वाली है, ठीक है। इस तरीके से दो बार काटेगी, एक बार प्रवेश करेगी तब काट जाएगी और एक बार वापस आएगी तब काट देगी। तो यहाँ पे ध्यान रखना है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कर्क रेखा को दो बार पार करने वाली नदी कौन सी है? माही नदी। तो अब हम पढ़ते हैं साथियों माही नदी को विस्तार से। तो देखें, जुड़े रहें एंड तक, और माही नदी चुटकियों में याद होने वाली है आपको, बिना किसी समस्या के माही नदी कंप्लीट होगी। अब आप इतना तो समझ ही गए होंगे कि माही नदी राजस्थान के कौन से क्षेत्र में होकर बह रही है। ये माही नदी का डायग्राम जैसे कि मैंने आपको शॉर्ट में बताया, तो माही नदी जो है वो राजस्थान के दक्षिणी क्षेत्र में होकर ही बह रही है। अब दक्षिणी क्षेत्र में होकर ही बह रही है तो अब इस क्षेत्र से इस क्षेत्र का, ऊपर वाले क्षेत्र का कोई मतलब नहीं है। तो माही नदी के लिए केवल और केवल राजस्थान का कौन सा क्षेत्र काम कर रहा है? दक्षिणी क्षेत्र काम कर रहा है। अब इस दक्षिणी क्षेत्र को अगर काम कर रहा है तो अगर हम इस राजस्थान में माही नदी को हम बड़े स्तर पर अगर हम साथियों पढ़ते हैं तो मैं ये दक्षिणी राजस्थान का डायग्राम यहाँ पे आपके सामने बना देता हूँ कि ये दक्षिणी राजस्थान का डायग्राम है, ठीक है ना। ये नीचे वाला हिस्सा बन गया आपका, ये वाला हिस्सा है, इसी में हम माही नदी को विस्तार से पढ़ने वाले हैं। तो देखें यहाँ पे अब खत्म कर देता हूँ इसको, कोई दिक्कत है यहाँ पर? माही नदी केवल हम इसी क्षेत्र में होकर पढ़ेंगे, तो ये वाला मैंने आपको ऊपर बना दिया है, ये हमें देखना है। तो देखें इसमें हम सबसे पहले मैप आपके पास होना चाहिए। मैंने पहले ही बताया आपको कि नदियों का जो टॉपिक है वो आपके साथ में मैप होना चाहिए। अगर आपके पास मैप है तो उस मैप में अगर हम देखें तो दक्षिणी राजस्थान की जो स्थिति बनती है साथियों, इस दक्षिणी राजस्थान की स्थिति में एक यहाँ सबसे दक्षिण में जो जिला बनता है वो अंग्रेजी के उल्टे बी आकार के समान बनता है, और ये जिला है हमारा कौन सा, ये जिला बन गया हमारा बांसवाड़ा, वो डूंगर सॉरी बांसवाड़ा जिला बन गया सबसे दक्षिणी जिला। इसके बाद में अगर हम यहां से लेके चलें साथियों तो ये इस बांसवाड़ा के इधर की ओर अगर हम लेके चलेंगे तो ये जिला बन गया दोस्तों डूंगरपुर। बांसवाड़ा के इधर कौन सा जिला हो गया है, डूंगरपुर जिला हो गया। बांसवाड़ा डूंगरपुर के इधर की ओर अगर हम साथियों यहाँ पर हम चलते हैं तो यहाँ पर जो जिला बन जाएगा ये जिला आपका आ गया प्रतापगढ़। कौन सा जिला हो गया यहाँ, ये प्रतापगढ़ जिला हो जाता है। इसके बाद में दोस्तों प्रतापगढ़ जिला हो गया ये। और प्रतापगढ़ जिले के बाद में अगर हम इसके ऊपर देखेंगे तो यहां से अगर हम इसके ऊपर देखें इस तरीके से आपको मैप में आपके एक जिला बना हुआ पाएगा इस तरीके से, और ये जिला है साथियों आपका उदयपुर। कौन सा जिला है? उदयपुर। मैं इसको मैप में आप मार्क कर दूंगा। और यहाँ पर दोस्तों अगर हम उदयपुर के इधर प्रतापगढ़ के ऊपर इसको अगर हम लेके चलेंगे साथियों तो ये जिला हो गया आपका चित्तौड़गढ़। अब इसको हम मार्क कर देते हैं, ये जिला कौन सा हो गया है? चित्तौड़गढ़। ठीक है, यहीं से हमारा ये राजस्थान इस तरीके से यूं आ जाएगा और ये बीच वाला हिस्सा एम पी के साथ टच करेगा। ठीक है, चित्तौड़गढ़ हो गया। ये कौन सा जिला है? उदयपुर। आप ध्यान दें, मैप आपके पास होना चाहिए। उदयपुर हो गया। ये कौन सा जिला हो गया आपका? डूंगरपुर। ये डूंगरपुर हो गया। ये कौन सा जिला हो गया साथियों? प्रतापगढ़। ठीक है, और सबसे दक्षिणी जिला कौन सा है हमारा? बांसवाड़ा। ठीक है, ये जिला हो गया आपका बांसवाड़ा। यहाँ पे कर देते हैं इसको बांसवाड़ा। अब थोड़ा सा एक जिले के बारे में और देखेंगे हम इसमें, उदयपुर। उदयपुर से इधर अगर हम लेके चलेंगे साथियों तो देखें आपके मैप में कौन सा जिला है यहाँ पे। यहाँ जिला है आपका सिरोही। कौन सा जिला आएगा? यहाँ सिरोही जिला आ जाएगा। इधर सिरोही के इधर यहाँ पे पाली आ जाएगा और यहाँ पे राजसमंद जिला आ जाएगा। उनसे हमें इस नदियों वाले टॉपिक में कोई मतलब नहीं है। ठीक है, आपको ये जिले ही याद करने, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, उदयपुर, इधर ही हमारा चित्तौड़गढ़ है और इधर हो गया दोस्तों सिरोही जिला। इसी मैप में आज हम अरब सागर की ओर बची हुई सारी नदियों को कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे कौन सी नदी के बारे में, माही नदी के बारे में। समझें माही नदी। ठीक है, माही नदी के बारे में हम देखें दोस्तों तो माही नदी निकलती कहां से है? ये हमारा राजस्थान और इधर की ओर है दोस्तों मध्य प्रदेश, और मध्य प्रदेश में यहाँ पर जो पहाड़ियां हैं, यहाँ पर जो पहाड़ियां हैं ये विंध्याचल की पहाड़ियां हैं। अरावली की पहाड़ियां हमारे यहाँ पे राजस्थान में होकर निकल के आ रही हैं। इस तरीके से सिरोही उदयपुर यहाँ से इधर से आ रही है, अरावली पर्वतमाला आ रही है, वो भौतिक प्रदेशों में हम पढ़ चुके। यहाँ पर मध्य प्रदेश में विंध्याचल की पहाड़ियां हैं और विंध्याचल की पहाड़ियों में यहाँ पर दोस्तों एक जिला है मध्य प्रदेश में, धार जिला। कौन सा जिला? धार। आपको ध्यान रखना है कि मध्य प्रदेश में विंध्याचल की पहाड़ियां हैं और विंध्याचल की पहाड़ियों में दोस्तों यहाँ धार जिला है। इससे हम विंध्याचल की पहाड़ियां, देखो कई प्रकार के ऑप्शन आपके सामने दे सकता है, वो ध्यान रहे, या तो विंध्याचल की पहाड़ी देगा और अगर विंध्याचल की पहाड़ी नहीं देता है तो अमरोरू की पहाड़ी भी वो दे सकता है। कौन सी पहाड़ी दे सकता है? अमरोरू, अमरोरू पहाड़ी। ये भी कहां पर हो गई है? एम पी में, ध्यान रहे धार जिले में ही है। तो मध्य प्रदेश के धार जिले में विंध्याचल की पहाड़ी या फिर अमरोरू की पहाड़ी है। अगर यहां से भी वो डीपली ऑप्शन देता है तो यहां पर एक झील बनी हुई है और उस झील का नाम है दोस्तों मेहद झील। कौन सी झील बनी हुई है? मेहद झील। आप इसको पॉइंट कर लेना कि माही नदी का उद्गम स्थल, आप कुछ भी आपके सामने दे दे ऑप्शन में तो वो सब आपके पास होगा। मध्य प्रदेश के धार जिले में विंध्याचल की पहाड़ी या अमरोरू की पहाड़ी में स्थित मेहद झील से कौन सी नदी का उद्गम होता है? माही नदी का उद्गम होता है साथियों। अब ये माही नदी इस तरीके से आती है या मध्य प्रदेश में बहती हुई और हमारे राजस्थान में अब बांसवाड़ा जिले में एक स्थान पड़ता है खांदू। कौन सा स्थान पड़ता है? यहां आप ध्यान रखें, राजस्थान में ये कौन से स्थान पर प्रवेश करती है? खांदू नामक स्थान है बांसवाड़ा में, और बांसवाड़ा में इस खांदू नामक स्थान पर ये प्रवेश कर जाती है। ठीक है साथियों, अब बांसवाड़ा के खांदू नामक स्थान पर प्रवेश करती है और अब ये बांसवाड़ा में, अब देखो साथियों यहाँ ये बांसवाड़ा, इधर प्रतापगढ़ की सीमा लगी हुई है, तो बांसवाड़ा के बाद अब ये प्रतापगढ़, प्रतापगढ़ के बाद अब ये दोस्तों इधर ये डूंगरपुर और प्रताप बांसवाड़ा की जो सीमा है, इस सीमा रेखा का निर्धारण करते हुए और इसी तरीके से वापस बांसवाड़ा में होकर आती है और अरब सागर में निचला हिस्सा कौन सा हो गया हमारा? खंबात की खाड़ी। कौन सा स्थान है? खंबात की खाड़ी। एक चीज और ध्यान रखना, जिस तरीके से मैंने आपको पिछले पार्ट में बताया था कि खंबात की खाड़ी नहीं आए तो इसका एक दूसरा नाम भी मिलता है, खंबात की खाड़ी को कैम्बे की खाड़ी भी कहते हैं। कौन सी खाड़ी भी कहते हैं साथियों? कैम्बे, कैम्बे की खाड़ी। ये प्रश्न आ चुका है, माही नदी अपना जल गिराती है और ऑप्शन में खंबात की खाड़ी नहीं था, कैम्बे की खाड़ी, ये ध्यान रखना है। कच्छ के रन को लिटिल रन भी कहा जाता है, कच्छ के रन को लिटिल रन भी कहते हैं और खंबात की खाड़ी को कैम्बे की खाड़ी। हालांकि ये दोनों खंबात की खाड़ी और कच्छ का रन किसके भाग हैं? अरब सागर के भाग हैं। तो इस तरीके से ये खंबात की खाड़ी में आकर साथियों गिर जाती है, गिर गई। यहां से लेकर यहां से लेकर खंबात की खाड़ी में गिरने तक इसकी जो कुल लंबाई है, ध्यान देना दोस्तों, माही नदी की जो कुल लंबाई है वो है पांच सौ छिहत्तर किलोमीटर।
पूछी जा चुकी है, ये ध्यान रहे कि यहां से लेकर यहां तक खंभात की खाड़ी में गिरने तक माही नदी की कुल लंबाई कितनी है, पांच सौ छिहत्तर किलोमीटर है। और राजस्थान में इसकी लंबाई अगर साथियों पूछ ली जाती है तो कुल लंबाई है, अगर राजस्थान में इसकी लंबाई पूछ ली जाती है तो राजस्थान में इसकी एक सौ इकहत्तर किलोमीटर लंबाई आती है। राजस्थान में इसकी कुल लंबाई कितनी है, एक सौ इकहत्तर किलोमीटर लंबाई है अपने इस प्रवाह क्षेत्र में। अब दोस्तों जब ये इस प्रवाह क्षेत्र में बहती है तो देखें यहाँ पे कई सारे पॉइंट बनते हैं, ठीक है। पहली बात तो हम ये चीज देखें, इसके उपनामों के बारे में अगर हम चर्चा करते हैं तो माही नदी को कई उपनामों से जाना जाता है। माही नदी के उपनाम, जैसे मैंने लूनी नदी के आपको बहुत से उपनाम बताए थे कि उद्गम स्थल पर साकरी कहते हैं, अजमेर में उसे सामर, उद्गम स्थल पर सागरमती कहते हैं, अजमेर में उसे साकरी कहते हैं, फिर कालिदास ने अंतःसलना नाम दे दिया, फिर आगे चलती है और आगे चलकर यानी वो बाड़मेर में बाड़मेर में वहां पर उसका नाम लबड़मती बढ़ जाता है या लूड़ी के नाम से जानी जाती है। मरुस्थल में बहने के कारण उसे मरुस्थल की गंगा कहते हैं। उसी प्रकार से इस माही नदी को भी कई सारे नामों से जाना जाता है। तो देखिए माही नदी कौन से राजस्थान में बह रही है, दक्षिणी राजस्थान में बह रही है। दक्षिणी राजस्थान दक्षिणी राजस्थान के भी कौन कौन से जिलों में बह रही है साथियों, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़। अब ध्यान दो, ये बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, डूंगरपुर, तो प्रतापगढ़ और बांसवाड़ा ये वाला जो क्षेत्र है इसे हम किस नाम से जानते हैं, तो इसे हम कांठल कहते हैं। ध्यान देना, इसके क्षेत्र के नाम पर ही इसके उपनाम है कि इसे कहते हैं, तो ध्यान देना कांठल। क्या कहते हैं इसको, कांठल। प्रतापगढ़ वाला जो क्षेत्र है उसे कांठल कहते हैं। तो इसे कहते हैं कांठल की गंगा। इसे क्या कहा जाता है, कांठल की गंगा। ध्यान देते हुए चलना है आपको। एक तो इसे क्या किस नाम से जाना जाता है, कांठल की गंगा के नाम से जानते हैं। दूसरा दोस्तों ये दक्षिणी राजस्थान में बह रही है, दक्षिणी राजस्थान में बह रही है तो इसे कहते हैं आदिवासी, ये आदिवासी क्षेत्र है तो इसे कहते हैं आदिवासियों की गंगा। आदिवासियों की गंगा नाम याद रखना है आपको, आदिवासियों की गंगा। दक्षिणी राजस्थान में ये इंपॉर्टेंट रूप से यानी कि परियोजना के रूप में भी काम करती है। इसे दक्षिणी राजस्थान की दक्षिणी राजस्थान की स्वर्ण रेखा भी कहते हैं। आपको याद रखना है, ये सारे प्रश्न पूछे जाते हैं इसके। कांठल की गंगा हो गई, आदिवासियों की गंगा है, दक्षिणी राजस्थान की स्वर्ण रेखा भी इसे कहते हैं और इस क्षेत्र को दोस्तों बागड़ भी कहते हैं। तो ये ध्यान रखना है, बागड़ की गंगा भी इसे ही कहा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है। तो उपनाम हो गए आपके माही नदी के कौन कौन से, कांठल की गंगा, आदिवासियों की गंगा, दक्षिणी राजस्थान की स्वर्ण रेखा और बागड़ की गंगा के नाम से भी इसे जाना जाता है। अब हम इसके प्रवाह क्षेत्र के बारे में अगर हम बात करें साथियों, तो जैसे ही ये बांसवाड़ा के खांदू नामक स्थान पर प्रवेश करती है तो इस बांसवाड़ा जिले में यहां इस पर एक बांध बनाया गया है और ये बांध बनाया गया है माही नदी पर। और ये माही नदी पर जो बांध बनाया गया है ये बांध है साथियों माही बजाज सागर बांध। कौन सा?
माही बजाज, ध्यान से रखना है, कई बार आ चुका है ये। माही बजाज सागर जो बांध बनाया गया है, ये बांध कौन सी नदी पर है? माही नदी पर है। कौन सी नदी पर है? माही नदी पर। ध्यान दें दोस्तों, माही नदी पर बांसवाड़ा में ये माही बजाज सागर बांध बनाया गया है। ठीक है, अब ये माही बजाज सागर बांध भी ध्यान रखना है कि ये माही बजाज सागर बांध है ना, ये राजस्थान का सबसे लंबा बांध माना जाता है। राजस्थान का सबसे लंबा बांध कौन सा है? माही बजाज सागर बांध बांसवाड़ा में बना हुआ है। राजस्थान का सबसे ऊंचा बांध भी हम इसी नदी के प्रवाह क्षेत्र में ही पढ़ेंगे, इसकी सहायक नदियों में जाखम बांध आगे पढ़ेंगे, सबसे ऊंचा बांध है जो इक्यासी मीटर है, लेकिन ये राजस्थान का सबसे लंबा बांध माना जाता है। ध्यान रखना है कि राजस्थान का सबसे लंबा बांध है, इकतीस सौ नौ मीटर लंबा है। लगभग कितने मीटर लंबा माना जाता है? इकतीस सौ नौ मीटर लंबा राजस्थान का सबसे लंबा बांध है माही बजाज सागर बांध। कोई समस्या यहां तक साथियों? ये बांध बना हुआ है माही नदी पर बांसवाड़ा जिले में। इस माही नदी के प्रवाह क्षेत्र को कम करने के लिए, क्योंकि इसका जो जल प्रवाह क्षेत्र है, जल का प्रवाह वो तेज गति से आता है, इसके प्रवाह गति को, जल की जो प्रवाह क्षेत्र की गति है, जल के प्रवाह गति को कम करने के लिए इसी बांसवाड़ा में यहां पर एक बांध और बनाया गया, एक बांध और बनाया गया, यानी कि इसके पानी को ऊपर उठाने के लिए। जब जब निचला है तो पानी बहुत तेज गति से आ रहा है, और तेज गति से आ रहा है तो उस गति को कम करने के लिए इसके पानी को थोड़ा उठाया गया है। उठाने के लिए यहां पर इस माही बजाज सागर बांध से पहले ही इस पर एक बांध बनाया गया साथियों, और वो बांध है कागदी पिकअप बांध। आपको ध्यान रखना है इंपॉर्टेंट रूप से, कागदी पिकअप बांध। कौन सा बांध है? कागदी पिकअप। अब पिकअप का मतलब तुम समझ गए होंगे, पिकअप बाइक का पिकअप, यार बहुत तो तेरी बाइक का पिकअप तो बहुत ज्यादा है, यानी उठती है वो बाइक, जैसे पिकअप का मतलब है वो उड़ान भरती है। तो यहाँ पे इसके पानी का जो गति है ना, उस पानी के गति को, पिकअप को, उसको ऊंचा कर दिया गया है, तो जो तेज गति है उसकी वो कम हो जाती है। तो ये ध्यान रखना, पानी की गति को कम करने के लिए बांसवाड़ा में ही कौन सा बांध बनाया गया है? कागदी पिकअप बांध भी कौन सी नदी पर है दोस्तों? माही नदी पर है। कोई समस्या यहां तक? कोई समस्या नहीं आनी है। अब देखो इसी तरीके से जब ये बहती हुई आती है तो इधर ये प्रतापगढ़ वाले सीमा बनाती है। इसके बाद जब ये डूंगरपुर में आती है साथियों, तो यहाँ डूंगरपुर में, इस डूंगरपुर में यहाँ पर एक स्थान है, इस माही नदी पर यहाँ एक स्थान है डूंगरपुर में, और डूंगरपुर में वो स्थान है दोस्तों ये वाला बेड़ेश्वर। कौन सा स्थान है यहाँ पर, ये ध्यान रखना है, ये स्थान है बेड़ेश्वर, डूंगरपुर में बेड़ेश्वर नामक स्थान है। आदिवासियों का सबसे बड़ा तीर्थ माना जाता है, आदिवासियों का सबसे बड़ा तीर्थ माना जाता है। यहाँ पर बेड़ेश्वर में शिवलिंग की पूजा होती है, ये ध्यान रखना है। तो बेड़ेश्वर नामक जो स्थान है वो माही नदी के किनारे ही है, और इसी बेड़ेश्वर पर त्रिवेणी संगम भी बनता है। माही नदी में दो नदियां आकर मिलती हैं, इस त्रिवेणी संगम बनाती हैं। अभी हम बताएंगे इसकी सहायक नदियों के बारे में कि अभी बने रहें। तो देखिए यहाँ पर कौन सी स्थान आ गया, ये बेड़ेश्वर आ गया। इसके बाद दोस्तों यहीं पर हम आगे चलते हैं तो इसी डूंगरपुर में एक स्थान और पड़ता है और वो ये इस बेड़ेश्वर के बाद की स्थिति बन रही है और बेड़ेश्वर के बाद में फिर एक और स्थान बनता है और वो स्थान है दोस्तों ये गलियाकोट। कौन सा स्थान है? गलियाकोट, डूंगरपुर में है, ध्यान रखना है। गलियाकोट भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रहे। दाऊदी बोहरा संप्रदाय की प्रधान पीठ है, ध्यान रहे। गलियाकोट कहाँ है? डूंगरपुर में। दाऊदी बोहरा संप्रदाय की प्रधान पीठ है और प्रधान पीठ है ये गलियाकोट डूंगरपुर में। यहाँ दर्जी संप्रदाय के आराध्य देव हैं कौन? या पीर फखरुद्दीन की दरगाह यहाँ पर है। गलियाकोट में किसकी दरगाह है? पीर फखरुद्दीन की। आपको ध्यान रहे यहाँ पे पीर फखरुद्दीन, और पीर फखरुद्दीन की जो दरगाह है वो गलियाकोट डूंगरपुर में ही है। और गलियाकोट जो है वो कौन सी नदी के तट पर स्थित है? ध्यान रहे माही नदी पर है डूंगरपुर में। इस तरीके से दोस्तों ये नदी यहां पर आती है और फिर खंबात की खाड़ी में गिर जाती है। अब इस नदी के बारे में अन्य बातों पे अगर हम चर्चा करें तो देखो अकेली एकमात्र नदी है, राजस्थान की एकमात्र नदी है जिसका प्रवेश व निकास, ध्यान रहे कि इसका प्रवेश व निकास दोनों ही कौन सी दिशा से है साथियों? दक्षिण दिशा से। एकमात्र नदी है ये, ध्यान रहे, एकमात्र नदी है राजस्थान की कि जिसका प्रवेश भी दक्षिण दिशा से और जिसका निकास भी दक्षिण दिशा की ओर है। प्रवेश भी देखें तो दक्षिण की ओर से प्रवेश हो रहा है और इस नदी का निकास अगर हम देखें तो इसका निकास भी दक्षिण की ओर हो रहा है। तो अकेली नदी है राजस्थान की जिसका प्रवेश और निकास दोनों ही दक्षिण दिशा में है। क्लियर हुआ पॉइंट। इसके अलावा साथियों राजस्थान की एकमात्र ऐसी नदी है, राजस्थान की एकमात्र ऐसी नदी है ये जो ये राजस्थान लगाए हम या पूरे भारत की बात अगर हम कर लें या विश्व की हम बात कर लें तो ये कर्क रेखा को दो बार पार करती है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि कर्क रेखा जो है वो इस तरीके से यानी कि गुजर कर जा रही है। साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश जो है वो इस तरीके से यानी कि निकल के जा रही है और जब साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश इस तरीके से जा रही है तो ये कितनी बार क्रॉस करती है? दो बार क्रॉस करती है। इसके अतिरिक्त अगर हम ध्यान दें दोस्तों, यहां पर मैं बता देता हूं आपको कि इस रेखाओं से कई सारे प्रश्न आ जाते हैं। जैसे अगर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाता है कि कर्क रेखा को, ये पूरे विश्व की बात आ रही है यहां पर ध्यान रहे कि कर्क रेखा को दो बार पार करने वाली नदी, कर्क रेखा को कर्क रेखा को दो बार पार करने वाली विश्व की कौन सी नदी है? तो कर्क रेखा को दो बार पार करने वाली नदी हो गई आपकी कौन सी? माही नदी। आपको ध्यान रखना है कि ये जो माही नदी है ये कर्क रेखा को दो बार पार करती है। उसी प्रकार से देखो महत्वपूर्ण अक्षांश रेखाओं की संख्या कितनी है? तीन। भूमध्य रेखा, ऊपर उत्तर में कर्क रेखा और दक्षिण में साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश रेखा को मकर रेखा कहते हैं, ये ध्यान रहे। तो कर्क रेखा को दो बार पार करने वाली हो गई माही नदी। अब अगर हम भूमध्य रेखा के बीच वाली रेखा की बात करते हैं तो देखो यहां भूमध्य रेखा जीरो डिग्री अक्षांश, भूमध्य रेखा को दो बार पार करने वाले, तो ध्यान रहे भूमध्य रेखा को दो बार पार करने वाली नदी कौन सी है? एक तो भूमध्य रेखा और दूसरी कौन सी रेखा हमारी बची? मकर रेखा, मकर रेखा। ठीक है दोस्तों, ये दोनों रेखाओं को पार करने वाली जो नदी है ना, वो दोनों ही नदियां अफ्रीका महाद्वीप में प्रवाहित होती हैं। वो भी ध्यान रखना है आपको कि भूमध्य रेखा को पार करने वाली नदी कौन सी है और मकर रेखा को दो बार पार करने वाली नदी कौन सी है। तो सीधा सीधा सा आपको प्रश्न याद रखना है कि कर्क रेखा को दो बार पार करने वाली जो नदी है वो कौन सी हो गई आपकी? माही नदी हो गई। और अगर हम कर्क कर्क रेखा के बाद अगर हम भूमध्य रेखा की बात करेंगे तो अफ्रीका में, दोनों ही मैंने बताया आपको कहां पर है ये, अफ्रीका में। ये ध्यान रहो, भूमध्य रेखा को पार करने वाली नदी है अफ्रीका की, और अफ्रीका की नदी है कांगो या जायरे नदी। कौन सी नदी है? कांगो या जायरे। ठीक है, कांगो या जायरे नदी भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है और अफ्रीका की ही है दोस्तों, एक अफ्रीका की ही है। और अफ्रीका की है दोस्तों लिम्पोपो नदी। कौन सी नदी? लिम्पोपो। और लिम्पोपो जो नदी है वो कौन सी रेखा को दो बार पार करती है? मकर रेखा को। तो आपको ये ध्यान रखना है कि कौन कौन सी नदियां हैं जो दो दो बार पार कर रही हैं। कर्क रेखा को दो बार पार करने वाली हो गई है माही नदी, आपके सामने आ गया। भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है कांगो या जायरे नदी, अफ्रीका महाद्वीप में है। और मकर रेखा को दो बार पार करती है लिम्पोपो नदी, वो भी अफ्रीका महाद्वीप में है। कोई समस्या यहां तक नहीं होनी चाहिए। अब देखें इसके बाद में साथियों आगे क्या होता है इस नदी पर। ये जो माही नदी है, इस माही नदी पर हम देखें तो माही नदी पर इधर जब ये गुजरात में प्रवेश करती है, यानी मैंने आपको बताया कि खांदू से प्रवेश किया, इसके बाद ये बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, डूंगरपुर की सीमा के साथ प्रवाहित होती है और दोस्तों ये गुजरात के पंचमहल जिले में प्रवेश कर जाती है। यहाँ पे कहाँ पे प्रवेश करती है ये? गुजरात के पंचमहल में, गुजरात। और गुजरात के पंचमहल जिले में जब ये प्रवेश कर जाती है तो फिर गुजरात में बहते हुए खंबाती खाड़ी में जाती है। लेकिन गुजरात में इस नदी पर एक बांध बनाया गया है, उस बांध के बारे में इंपॉर्टेंट से रूप से आपको ध्यान रखना है। गुजरात में इस नदी पर यहां एक बांध बनाया गया है और इस बांध का नाम क्या है? तो ध्यान रहे गुजरात, गुजरात में इस नदी पर एक बांध बनाया गया, कडाना बांध। कौन सा बांध बनाया गया है? कडाना बांध। आपको इंपॉर्टेंट रूप से ध्यान रखना है। सॉरी, मार्कर उठा लेता हूं एक मिनट।
देखें तो यहां पर अगर हम बात करेंगे तो मैंने आपको बताया कि इस गुजरात में इस नदी पर कौन सा बांध बनाया गया है, कड़ाना बांध बनाया गया है। अब आपसे प्रश्न पूछे कड़ाना बांध कहां बना हुआ है? कड़ाना बांध गुजरात में बना हुआ है। कौन सी नदी पर बना हुआ है? ये माही नदी पर बना हुआ है। लेकिन साथियों अगर आपसे प्रश्न और पूछ लेता है कि कड़ाना बांध की जगह पे आपसे पूछ लिया जाता है कनाडा बांध कहां बना हुआ है। अब आप ध्यान रखना ये कौन सा बांध है? कड़ाना बांध। क्या पूछा है? कनाडा बांध। कड़ाना अलग है, कनाडा अलग है। कड़ाना बांध माही नदी पर गुजरात में, कनाडा बांध कहां बना हुआ है? तो ध्यान रहे दोस्तों ये जो कड़ाना कनाडा का जो बांध है ना, ये कनाडा बांध बना हुआ है झारखंड में। कहां पर बना हुआ है? झारखंड में। झारखंड राज्य में ये बना हुआ है। एक नदी है मयूराक्षी। कौन सी नदी? मयूराक्षी नदी। झारखंड में मयूराक्षी नदी पर बना हुआ है कौन सा बांध? कड़ाना बांध बना, वो कनाडा बांध बना हुआ है। झारखंड के अगर स्थान की भी बात अगर कर ली जाए तो ये स्थान पड़ता है साथियों दुमका। दुमका, ध्यान रहे। कनाडा बांध कहाँ है? दुमका झारखंड में। कौन सी नदी पर है? मयूराक्षी नदी पर। इसे मसंजौर बांध भी कहते हैं, मसंजौर बांध भी कहते हैं, ध्यान रहे। जबकि कड़ाना बांध कहाँ है? कड़ाना कड़ाना बांध है गुजरात में माही नदी पर। अब ये दोस्तों ये जो कड़ाना बांध है ना, अब ये कौन से राज्य में बना हुआ है? गुजरात राज्य में। लेकिन इस माही नदी पर एक जल विद्युत परियोजना भी बनाई गई। माही नदी पर एक जल विद्युत परियोजना भी बनाई गई है। तो अब उस परियोजना को हम माही बजाज सागर बांध परियोजना का नाम भी दे देते हैं। अब माही बजाज बांध परियोजना जो है, इस माही सागर जो बांध, माही बजाज बांध परियोजना, माही नदी बांध परियोजना जो है, इससे जल विद्युत उत्पादन भी किया जाता है। अब इस पे जल विद्युत उत्पादन होता है। देखो कड़ाना, ये जो कड़ाना बांध है, कड़ाना बांध का निर्माण, इसकी जो लागत है, इसकी लागत पूर्ण रूप से गुजरात सरकार ने लगाई। इसके निर्माण की शर्त रखी गई थी कि इसके निर्माण में जो लागत होगी वो पूर्ण रूप से सौ फीसदी जो लागत होगी वो गुजरात सरकार लगाएगी। लेकिन इस बांध से जो जल और इस बांध से जो विद्युत उत्पादन होगा उसका जो उपयोग किया जाएगा, इसके जल का उपभोग जो है वो दोनों राज्य करेंगे और इससे जो बिजली उत्पादित होगी वो उसका सौ फीसदी जो होगा वो राजस्थान राज्य को की उत्पादन किया जाएगा। लेकिन निर्माण लागत अकेले कौन से राज्य की होगी? गुजरात राज्य की होगी। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, कि कनार कड़ाना जो बांध है बनाएगा गुजरात, लेकिन इसका लाभ जो होगा वो दोनों राज्य मिलकर। अब एक चीज और ध्यान रखनी है आपको, हालांकि मैं जब परियोजना आपको कराऊंगा तो सिंचाई परियोजना, जल विद्युत परियोजना, उधर हमें हम इस पे चर्चा करेंगे। लेकिन अगर आपसे यहां पूछ लिया जाए कि माही जो परियोजना है, माही परियोजना कौन कौन से राज्यों की सम्मिलित परियोजना है? तो माही परियोजना कौन कौन से राज्यों की सम्मिलित परियोजना है? तो अब हम माही नदी की बात करें तो ये तीन राज्यों में होकर जा रही है। मध्य प्रदेश से तो निकल ही रही है, फिर राजस्थान में आ गई, फिर कहां पे आ गई, गुजरात में। लेकिन अगर हम इस पर नजर डालें तो माही नदी पर जितने भी जो प्रोजेक्ट लगे हुए हैं वो प्रोजेक्ट कहां ज्यादा कहां लगे हुए हैं, या तो राजस्थान में लगे हुए हैं या फिर कहां है, गुजरात में लगे हुए हैं। मध्य प्रदेश का इससे कोई लेना देना नहीं है। तो ये ध्यान रखना कि जब हम इस परियोजना के बारे में बात करेंगे तो मध्य प्रदेश को कट कर देंगे। इस परियोजना में दो राज्यों का हिस्सा है, राजस्थान प्लस गुजरात, और इसमें राजस्थान का हिस्सा है दोस्तों पैंतालीस फीसदी और पचपन फीसदी जो हिस्सा है वो गुजरात का है। पैंतालीस अनुपात पचपन, ये भी आपको ध्यान रखना है। हालांकि मैं परियोजना कराऊंगा तो आपको ये बात बता दी जाएगी। तो दोस्तों ये तो होती है हमारी कौन सी नदी, माही नदी। ठीक है दोस्तों, अब इसके बारे में और थोड़ी सी बात करें कि इस माही नदी की सहायक नदियां कौन सी हैं, माही नदी में भी सहायक नदियां कौन कौन सी हैं। जैसा कि मैंने सूत्र में बताया था कि सालू की मां पश्चिमी बनास में सोजा, तो सोजा से एक नदी थी सोम और दूसरी कौन सी थी जाखम। तो सोम और जाखम जो है वो कौन सी नदी में आकर मिलती हैं, इसी माही नदी में आकर मिलती हैं। जैसा कि मैंने आपको पॉइंट बताया, यहाँ पर ये जो पॉइंट है ये माही नदी पर डूंगरपुर में कौन सा स्थान है, बेड़ेश्वर। इस बेड़ेश्वर नामक स्थान पर दो नदियां आकर मिलती हैं। तो अब हम इसकी सहायक नदियों के बारे में चर्चा करते हैं। मैं इसको यहां से मिटा देता हूं। अब देखेंगे हम इसकी सहायक नदियां, आप नोट कर लेना आराम से, खूब इसका स्क्रीनशॉट लेके या पॉज करके आप एक डायग्राम बना लें, आपकी नदी हमें हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगी, समस्या ही नहीं आएगी कोई भी किसी प्रकार की। तो अब हम बात करेंगे, देखें दोस्तों यहां माही नदी की सहायक नदियों के बारे में बात करते हैं। सहायक नदियां, हालांकि इस माही नदी की दो प्रमुख सहायक नदियां हैं, दो प्रमुख सहायक नदियां हैं, और दो प्रमुख सहायक नदियां कौन कौन सी हैं, तो जिनमें नंबर एक नंबर एक है दोस्तों सोम नदी, सोम, दूसरी है जाखम। माही सोम जाखम का त्रिवेणी संगम बनता है, तो सोम है, जाखम है। इसके बाद जाखम के बाद और छोटी छोटी सी नदियां इसकी आती हैं, जैसे कि हम बात करें मोरेन, मोरेन, ऐराब, ऐराब, चाप, अन्नास। आप याद करना केवल नाम, नाम याद करना, कहां से कहां तक है, दो याद, सोम और जाखम करनी है, मैं सबको बता रहा हूं, लेकिन आपको नॉर्मली नाम याद करना है। पूछा इतना ही जाता है कि मोरेन, ऐराब, चाप, अन्नास किसकी सहायक नदियां हैं। तो देखिए सहायक नदियां किसकी सहायक नदी पढ़ रहे हैं, माही नदी की सहायक नदी पढ़ रहे हैं। बोलो एक बार मेरे साथ, सोम, जाखम, मोरेन, ऐराब, चाप, अन्नास माही की सहायक नदियां हैं। तो पूरा हम ग्रुप ही ले लें तो माही सोम जाखम त्रिवेणी संगम हो गया कि माही सोम जाखम मोरेन ऐराब चाप अन्नास, माही सोम जाखम मोरेन ऐराब चाप अन्नास, माही सोम जाखम मोरेन ऐराब चाप अन्नास, ये आपको याद रखनी है। ठीक है साथियों, अब हम एक एक करके चलते हैं। ये दो इंपॉर्टेंट हैं और आपको प्रश्न भी देती हैं, हमेशा प्रश्न देती हैं, ये आपको ध्यान रखना है। नंबर एक कौन सी नदी है, सोम नदी।
अब देखें सोम नदी। सोम नदी का उद्गम होता है दोस्तों बीछा मेड़ा की पहाड़ियां से। कहां से होता है? बीछा मेड़ा की पहाड़ियां। मैंने जैसे पहले ही बताया आपको, अभी तक हम मैंने इतने सारे जिले बताए आपको, काम केवल अभी तक तो यही आए ना, ऊपर वाले नहीं आए, अब आएंगे ये ऊपर वाले काम। तो माही की सहायक नदी है सोम। सोम नदी का उद्गम होता है कहां से? बीछा मेड़ा की पहाड़ियों से। कहां से होता है? बीछा मेड़ा की पहाड़ियों से। ये ध्यान रखना है आपको, दिख जाएगा यहां से, कोई दिक्कत नहीं है। बीछा मेड़ा की पहाड़ियां, बीछा मेड़ा की जो पहाड़ियां हैं दोस्तों, बीछा मेड़ा की पहाड़ियां हैं उदयपुर में। कहां पर स्थित हैं ये? उदयपुर में। ध्यान रहे कि बीछा मेड़ा की पहाड़ियां हैं उदयपुर, और सोम नदी का उद्गम होता है बीछा मेड़ा की पहाड़ियों से। इस तरीके से अब ये उदयपुर है और उदयपुर से हम यहां ले लें बीछा मेड़ा की पहाड़ियां, बीछा मेड़ा, बीछा मेड़ा की पहाड़ियों से दोस्तों ये नदी निकलती है। कौन सी नदी है ये? सोम नदी। ठीक है, आप याद कर रहे हैं एक बार, सोम नदी बीछा मेड़ा की पहाड़ियों से निकलती है और त्रिवेणी संगम कौन से स्थान पर बनाएगी? बेड़ेश्वर। एक बार राजस्थान पुलिस में ये प्रश्न पूछा गया था, माही सोम नदी का जो त्रिवेणी संगम है ये कहाँ लगता है, और या फिर वो पूछा था आदिवासियों का सबसे बड़ा मेला किस स्थान पर लगता है। दोस्तों ये ध्यान रखना है, उससे पहले बेड़ेश्वर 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 ही पूछा जाता था और बेड़ेश्वर ही हमें याद था, लेकिन प्रॉपर जो स्थान है ना, वो स्थान गांव का नाम है नवाटापुरा। यह ध्यान रखें कौन सा स्थान है यहाँ पर? नवाटापुरा। यानी डूंगरपुर के बेड़ेश्वर में जो प्रॉपर स्थान है जहां पर त्रिवेणी संगम लगता है वो है नवाटापुरा नामक स्थान पर। तो सोम नदी कहां से निकली? उदयपुर की बीछा मेड़ा की पहाड़ियों से, और यहां से निकलकर ये उदयपुर और डूंगरपुर में बही और डूंगरपुर में इस नवाटापुरा बेड़ेश्वर नामक स्थान पर आकर किस में मिल गई है? माही नदी में मिल गई। कोई दिक्कत? No problem. Number दो लेंगे कौन सी? जाखम नदी। देखें जाखम नदी के बारे में। अब जाखम नदी कहां से निकलती है? जाखम नदी निकलती है प्रतापगढ़ से। कहां से निकलती है? प्रतापगढ़। ये प्रतापगढ़ है। प्रतापगढ़ में यहां पर तहसील पड़ती है छोटी सादड़ी तहसील। मैंने जब परिचय स्टार्ट कराया था तो समय बताया था छोटी सादड़ी बड़ी सादड़ी, ये पहले चित्तौड़गढ़ की दो तहसील थी। छोटी सादड़ी को वर्तमान में प्रतापगढ़ में रखा गया है। तो प्रतापगढ़ जिले में कौन सी स्थान है? छोटी सादड़ी की पहाड़ियां हैं। आपको या तो छोटी सादड़ी की पहाड़ी आएगा साथियों, और छोटी सादड़ी की पहाड़ी नहीं आए तो यहां पे है भ्रमर माता की पहाड़ियां। कौन सी? भ्रमर माता। छोटी सादड़ी या भ्रमर माता की पहाड़ियों से उद्गम होता है जाखम नदी का। तो यहां से नदी निकलती है दोस्तों जाखम नदी। कौन सी नदी? जाखम नदी। और ये जाखम नदी इस तरीके से यहां पर आती है प्रतापगढ़ और फिर डूंगरपुर। डूंगरपुर के कौन से स्थान पर? नवाटापुरा नामक स्थान पर ये जाखम नदी किसमें जाकर मिल जाती है? माही नदी में मिल जाती है। लेकिन दोस्तों यहाँ इंपॉर्टेंट रूप से जाखम को हमें याद करना है कि जब ये जाखम नदी इस प्रतापगढ़ जिले में प्रवाहित होती है तो इस नदी में यहां एक अभ्यारण्य बना हुआ है। जाखम नदी एक अभ्यारण्य में होकर गुजरती है। प्रतापगढ़ जिले में एक अभ्यारण्य है और वो अभ्यारण्य है सीता माता अभ्यारण्य। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। उड़न गिलहरियों के लिए प्रसिद्ध माना जाता है सीता माता अभ्यारण्य, ठीक है। लव एवं कुश नामक दो ठंडे व गर्म पानी के जल स्रोत इसमें पाए जाते हैं। चीतलों की मातृभूमि कहा जाता है। सर्वाधिक बांस एवं सागवान के वृक्ष इसी में पाए जाते हैं। स्थापना उन्नीस सौ उन्यासी में इसकी हुई है साथियों, ठीक है। उड़न गिलहरियां इसमें यानी कि प्रमुख रूप से इसकी विशेषता मानी जाती है। विश्व की सबसे दुर्लभ प्रजातियां ऑर्किड जो वनस्पति है वो हिमालय के बाद यानी कि इसी में सबसे ज्यादा औषधियां पाई जाती हैं। ऑर्किड वनस्पति भी सीता माता अभ्यारण्य में ही पाई जाती है। मैं वीडियो डाल चुका हूं अभ्यारण्यों का, आप एक बार अभ्यारण्य इंपॉर्टेंट रूप से याद कर लें क्योंकि पुलिस में हंड्रेड वन परसेंट दो प्रश्न आपसे अभ्यारण्य से पूछे जाएंगे। हम बात कर रहे थे नदी की। जाखम नदी सीता माता प्रतापगढ़ अभ्यारण्य जिले से निकलती है, तो यहाँ पर एक अभ्यारण्य बना हुआ है और ये अभ्यारण्य कौन सा अभ्यारण्य है? सीता माता अभ्यारण्य। इस अभ्यारण्य में होकर जाती है। इसी अभ्यारण्य में, सीता माता अभ्यारण्य में ही इस जाखम नदी जाखम नदी पर एक बांध बना हुआ है और वो बांध है दोस्तों जाखम बांध। कौन सा बांध है? जाखम बांध। ध्यान रहे, जाखम बांध जाखम नदी पर है, प्रतापगढ़ जिले में है, सीता माता अभ्यारण्य में है। ये जाखम बांध राजस्थान का सबसे ऊंचा बांध है। इसकी ऊंचाई है इक्यासी मीटर। कितनी ऊंचाई है? इक्यासी मीटर। इक्यासी मीटर ऊंचा यह राजस्थान का सबसे ऊंचा बांध माना जाता है जाखम बांध, जो सीता माता अभ्यारण्य में जाखम नदी पर है। और जाखम किसकी सहायक नदी है? माही की। तो ये आपकी कौन सी नदी हो गई यहाँ पर? जाखम नदी। किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं आएगी, आप एक एक करके डायग्राम आराम से इसको बनाते रहें। दोस्तों सोम नदी हो गई, जाखम नदी हो गई, त्रिवेणी संगम इसका सबसे ज्यादा पूछा जाता है। एक बनास पर और बनता है, ठीक है, बनास पर भी यानी त्रिवेणी संगम बनेंगे, हम आगे चलेंगे तो बनास नदी पे तो तीन त्रिवेणी संगम हम इसको बनाएंगे, चंबल के साथ बनाएंगे, बनास के साथ बनाएंगे। तो माही सोम जाखम का आपको याद रखना है। माही सोम जाखम का नवाटापुरा बेड़ेश्वर डूंगरपुर में इसी स्थान पर आदिवासियों का सबसे बड़ा मेला लगता है। और साथियों ये मेला लगता है माघ पूर्णिमा को। कब लगता है? माघ पूर्णिमा। ध्यान रखना कि माघ पूर्णिमा को आदिवासियों का सबसे बड़ा मेला लगता है, जिसे आदिवासियों का कुंभ कहा जाता है। क्लियर हुआ साथियों? आ जाओ अब छोटी छोटी सी नदियां, कोई कुछ नहीं करना। मोरेन नदी, ठीक है, कि ये जो मोरेन नदी के बारे में अगर हम बात करें तो मोरेन नदी, मोरेन नदी निकलती है डूंगरपुर में। डूंगरपुर में सीमलवाड़ा तहसील पड़ती है। डामोर जनजाति के लिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। डामोर जनजाति निवास करती है सीमलवाड़ा में, इसीलिए सीमलवाड़ा को डामरिया क्षेत्र भी कहते हैं। राजस्थान की जनजाति अगर आऊंगा तब बताऊंगा, बहुत इंपॉर्टेंट रूप से आएंगी, प्रश्न आता है उससे। तो ये अगली नदी कौन सी है? मोरे नदी। मोरे नदी कहां से निकल रही है? डूंगरपुर से। डूंगरपुर में एक तहसील पड़ती है सीमलवाड़ा, सीमलवाड़ा तहसील से ये दोस्तों निकलती है और सीमलवाड़ा से ये मैंने आपको बताया था गलियाकोट, गलियाकोट डूंगरपुर में ही है, माही नदी पर है। यहाँ से निकलकर इस गलियाकोट के पास किस में मिल जाती है? माही में मिल जाती है। कौन सी नदी क्लियर हो गई आपकी? मोरेन नदी। ध्यान रहे मोरेन, आप एक एक नदी क्लियर करेंगे, एक एक नदी आसानी से हो जाएगी। मोरेन नदी सीधी सी बात है, डूंगरपुर के सीमलवाड़ा से निकली और डूंगरपुर में ही यहाँ पर स्थान है गलियाकोट, गलियाकोट के पास में ही किसमें मिल गई? माही नदी में मिल गई। That's all, कोई समस्या नहीं करनी है। ऐराब नदी, ऐराब नदी के बारे में अगर हम बात करें तो ये ऐराब नदी निकलती है प्रतापगढ़ जिले से और प्रतापगढ़ जिले से निकल कर आती है और बांसवाड़ा की जो सीमा पड़ती है वहां पर आकर ये इसमें मिल जाती है। यानी प्रतापगढ़ से निकाल दो, कहीं से भी इसको निकाल नहीं है, बस आपको ध्यान रखना है प्रतापगढ़ से निकाल कर और ये बांसवाड़ा में यहाँ पर किसमें मिला दी हमने? माही में मिला दी। कौन सी नदी है ये? ऐराब नदी। ऐराब नदी हो गई। चाप नदी के बारे में अगर हम बात करते हैं तो चाप नदी बांसवाड़ा से ही निकलेगी कलिंजरा की पहाड़ियों से। चाप नदी बांसवाड़ा से ही निकलेगी कलिंजरा की पहाड़ियों से और कलिंजरा की पहाड़ियों से ही निकलेगी और बांसवाड़ा में ही किसमें मिल जाएगी? माही नदी में मिल जाएगी। ये कौन सी नदी होगी आपकी? चाप नदी। ध्यान रहे चाप नदी कहां से निकली है? बांसवाड़ा। बांसवाड़ा में स्थान है कलिंजरा, कलिंजरा की पहाड़ियों से निकली और बना माही में बांसवाड़ा में ही मिल गई। अगली कौन सी बची साथियों? अन्नास। अन्नास नदी ध्यान रहेगा, अन्नास नदी वो ही यहीं विंध्याचल की पहाड़ियों से ही निकलती है और विंध्याचल की पहाड़ियों से निकलकर ये बांसवाड़ा में प्रवेश करती है और बांसवाड़ा में ही माही नदी में मिल जाती है। तो ये कौन सी नदी हो गई आपकी? अन्नास नदी। तो साथियों ये ध्यान रखना है, मोरेन, सोम, जाखम, मोरेन, ऐराब, चाप, अन्नास, ये किसकी सहायक नदियां हैं? माही की। तो माही नदी एवं उसकी सहायक नदियां मेरी तरफ से आपको कंप्लीट है। रिवाइज करा देता हूं, थोड़ा सा जल्दी जल्दी कराऊंगा, ये ध्यान रखना। माही नदी, माही नदी यहां से निकलती है, मध्य प्रदेश के धार जिले की विंध्याचल की पहाड़ियां, अमरोरू की पहाड़ियों से निकलती है, मेहत झील से निकलती है और यहां से निकलकर ये बांसवाड़ा के खांदू नामक स्थान पर प्रवेश करती है। आगे चलती है, खांदू नामक स्थान से प्रवेश करने के बाद अब ये दोस्तों बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ और इधर डूंगरपुर के साथ प्राकृतिक सीमा बनाते हुए और गुजरात के पंचमहल जिले में यहाँ प्रवेश कर जाती है और इसके बाद में दोस्तों ये खंबात की खाड़ी में आकर या कैम्बे की खाड़ी में आकर गिर जाती है। यहां से यहां तक इसकी कुल लंबाई थी पांच सौ इकहत्तर किलोमीटर, लेकिन राजस्थान में यहां से यहां तक इसकी कुल लंबाई थी एक सौ इकहत्तर किलोमीटर। राजस्थान में जैसे ही ये जाती है तो बांसवाड़ा में यहां पर माही बजाज सागर बांध बना हुआ है, जो दक्षिणी राजस्थान का सबसे बड़ी परियोजना मानी जाती है और सबसे लंबा बांध भी है। लेकिन इस माही नदी के प्रवाह के माही नदी के जल के प्रवाह को कम करने के लिए इस माही बजाज सागर बांध से पहले ही इसमें कागदी पिकअप बांध बनाया गया था। कोई समस्या नहीं आनी। इसके बाद धीरे धीरे ऐसे हम उल्टे अंग्रेजी के उल्टे बी आकार के समान ही इसमें चलेंगे, जैसे प्राकृतिक सीमा के तहत थी, और ऐसे ही हम आगे चलेंगे तो डूंगरपुर में डूंगरपुर में यहाँ पर एक स्थान स्थान है बेड़ेश्वर, जो इसी के तट पर स्थित है। बेड़ेश्वर इसी स्थान पर इधर से सोम और जाखम का क्या होता है, त्रिवेणी संगम होता है। आदिवासियों का सबसे बड़ा मेला लगता है, माघ पूर्णिमा को लगता है, कोई समस्या नहीं है। थोड़ा सा बेड़ेश्वर के नीचे आगे चलते हैं, आगे चलते हैं तो यहाँ पर एक स्थान पड़ता है दोस्तों, वो स्थान है गलियाकोट डूंगरपुर। दाऊदी बोहरा संप्रदाय की यहाँ पर प्रधान पीठ मानी जाती है और ये आपको ध्यान रखना है कि गलियाकोट डूंगरपुर यहीं पर स्थित है और इसके बाद में ये दोस्तों आगे निकल के आ जाती है। जाखम के बाद मोरेन, एराब, चापन्नास, ये आपको नदियां याद रखनी है। मोरेन नदियां डूंगरपुर की सीमलवाड़ा से निकलती है और यहाँ पे गलियाकोट में जाकर मिल जाती है। एराब नदी के बारे में अगर हम यहाँ पे बात करते हैं, एराब एराब जो नदी है वो प्रतापगढ़ जिले से निकलती है, प्रतापगढ़ प्रतापगढ़ से निकलती है और बांसवाड़ा में जाकर मिल जाती है। ये आपकी एराब नदी हो गई। चाप नदी के बारे में बात करें, बांसवाड़ा से निकलती है और बांसवाड़ा में ही माही में मिल जाती है। अन्नास के बारे में बात करें तो वही विंध्याचल की पहाड़ियों से निकलती है और फिर बांसवाड़ा में प्रवेश करने के बाद बांसवाड़ा में ही माही में मिल जाती है। कोई प्रॉब्लम नहीं है साथियों, अपने आप आराम से याद कर लेना है। एकमात्र ऐसी नदी है जो दक्षिण से प्रवेश करती है, दक्षिण में ही निकास करती है। एक पॉइंट और ध्यान रखना है इसके बारे में, एक क्रांति है सुजलाम सुफलाम क्रांति, इंपॉर्टेंट है। सुजलाम सुफलाम क्रांति का जो संबंध है साथियों, सुजलाम सुफलाम क्रांति का संबंध इसी माही नदी से है और इंपॉर्टेंट है और ये ध्यान रखना है। अब सुजलाम सुफलाम क्रांति है क्या, वो समझ लो बस। सुजलाम सुफलाम क्रांति है मानसून काल में, जब वर्षा काल होता है, मानसून काल में माही नदी के जल को माही नदी के जल को पश्चिमी राजस्थान में पहुंचाने के लिए जो क्रांति बनाई गई वो क्रांति है सुजलाम सुफलाम क्रांति। आपसे सिर्फ पूछा जाएगा सुजलाम सुफलाम क्रांति का संबंध किस नदी से है, तो कौन सी नदी से करनी है, माही नदी से। मेरी तरफ से माही नदी दोस्तों हंड्रेड परसेंट कंप्लीट है, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। तो कवर करते हैं इसको, कोई समस्या नहीं है। अब ध्यान देना थोड़ी सी बात, बस इसको मैं मिटा देता हूँ। पाँच मिनट का काम और आपका रह गया है, आप डायग्राम आराम से बना लेंगे, कोई समस्या नहीं है। यानी कि अब मैंने जैसे कि आपको बताया था अरब सागर की ओर जल ले जाने वाली चार नदियां ही इंपॉर्टेंट थी, तो हमने मैंने जैसे कि बताया था दो नदियां ऊपर कच्छ के रन में ले जाएंगी, दो नदियां ले जाएंगी कहाँ, खंबाती खाड़ी में। अभी तक हमने लूनी करी है जो कच्छ के रन में ले गई थी और माही करी है जो खंबाती खाड़ी में। अब एक नदी हमारी बसती है पश्चिमी बनास और एक बसती है हमारी साबरमती। मैंने नाम से ही आपको बता दिया है, जैसे कि लूनी, पश्चिमी बनास, साबरमती, या फिर मैं यहाँ पे माही कर लेता हूं, माही साबरमती। क्रम दोस्तों याद रखना, मैं उसी तरीके से जिस तरीके से मैं कराता चल रहा हूं ना उसी तरीके से क्रम याद रख लेना। मैंने लूनी कराई ऊपर के में गई, माही कराई नीचे के में गई, अब कराऊंगा ऊपर के में जाएगी, फिर कराऊंगा नीचे के में जाएगी, एक ऊपर एक नीचे, एक ऊपर एक नीचे, इस तरीके से याद करना है। कच्छ के रन में जाएगी, ये भी कच्छ के रण में जाएगी, ये दो ऊपर वाली आ जाएंगी और दो नीचे वाली आ जाएंगी। तो अब हम बात करते हैं पश्चिमी बनास नदी की। कौन सी नदी की? पश्चिमी बनास। छोटी सी नदी है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। पश्चिमी बनास निकलती है सिरोही से, ठीक है। यहाँ जिला है हमारा कौन सा? सिरोही। सिरोही में यहाँ पे स्थान पड़ता है नया सानवरा गांव। कौन सा गाँव है? नया शानवरा गांव। ध्यान दो बस, नया सानवरा गांव से निकलती है सिरोही से और सिरोही में बहती है और सिरोही में बहने के पश्चात ये आ जाती है गुजरात, ठीक है दोस्तों। और गुजरात गुजरात में यानी यहाँ पर हम कौन सी नदी के बारे में बात कर रहे हैं? पश्चिमी बनास, ठीक है, पश्चिमी बनास नदी, ठीक है ना, ये ध्यान रहे। पश्चिमी बनास नदी सिरोही के नया सानवरा गांव से निकलती है और यहाँ से सिरोही जिले में प्रवाहित होती है और फिर ये आ जाती है गुजरात और ये गुजरात के बनासकांठा जिले में प्रवेश कर जाती है। ध्यान रहे कौन से जिले में? बनासकांठा, पश्चिमी बनास बनासकांठा में चली जाएगी। पश्चिमी बनास में पश्चिमी बनास नदी सिरोही, सिरोही के बाद में गुजरात और गुजरात के बनासकांठा जिले में प्रवेश कर जाती है और कहां पर गिर जाती है? कच्छ के रण में विलुप्त हो जाती है। ये ध्यान रखना है, ऊपर वाली है, ऊपर के में गई, कच्छ के रण में गई। इस नदी पर यहां पर राजस्थान का सबसे ठंडा स्थान माउंट आबू, ध्यान रखना है, आबू शहर बसा हुआ है। पश्चिमी बनास पे आबू शहर बसा हुआ है। और गुजरात में यहाँ पर अगर हम बात करें तो इसमें एक स्थान है गुजरात का दीसा, ठीक है, कि गुजरात का दीसा शहर, ये आपको ध्यान रखना है कि सिरोही में आबू शहर राजस्थान का सबसे ठंडा स्थान, आबू इसी नदी पश्चिमी बनास के तट पर है और गुजरात का दीसा शहर इसी नदी के तट पर है। That's all, कोई समस्या नहीं है, पश्चिमी बनास यहीं पे खत्म हो गई। लास्ट में हमारी कौन सी बचती है दोस्तों? साबरमती नदी। ये प्रश्न दे चुकी है, ये ध्यान रखना है। साबरमती नदी का उद्गम होता है साथियों उदयपुर से। कहां से होता है? उदयपुर से। देखें, साबरमती नदी का उद्गम होता है उदयपुर से। उदयपुर से भी होता है तो उदयपुर में भी बिल्कुल यहाँ राजस्थान और गुजरात की सीमा पर से होता है उदयपुर। इस नदी का स्थान उद्गम स्थल होता है कोटड़ी, एक तहसील है वहां से होता है। और पादरला गांव, पदराला गांव की पहाड़ियां हैं। कौन सी पहाड़ियां हैं यहाँ पे मैं बता देता हूं। उद्गम स्थल है पदराला गांव की पहाड़ियां, ठीक है ना, पदराला गांव की पहाड़ियां। कौन सी नदी के बारे में बात कर रहे हैं अपन? साबरमती, ये ध्यान रखना, साबरमती नदी, ठीक है। पदराला गांव की पहाड़ियों से, पदराला गांव बस बिल्कुल सीमा पर है, ये चीज ध्यान रखना है, बस सीमा पर है यहां से। और इस तरीके से ये आती है और यहाँ पे सीधी फिर गुजरात में प्रवेश करती है। कौन सी नदी है? साबरमती नदी। गुजरात में प्रवेश करती है तो गुजरात में आती है साबरकांठा जिले में। कौन से जिले में गई? साबरकांठा। देखो पश्चिमी बनास बनासकांठा, पश्चिमी बनास बनासकांठा, साबरमती नदी साबरकांठा, ये प्रवेश करती है, प्रवेश बिंदु है। पश्चिमी बनास गुजरात के बनासकांठा जिले में प्रवेश करती है, साबरमती नदी गुजरात के साबरकांठा जिले में प्रवेश करती है। इस तरीके से ये गुजरात में आ जाती है और नीचे बहती हुई ये खंबात की खाड़ी या कैम्बे की खाड़ी में जाकर गिर जाती है। लेकिन दोस्तों इस नदी पर यहाँ गुजरात में उन्नीस सौ पंद्रह में इस नदी पर उन्नीस सौ पंद्रह में गुजरात में महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम की स्थापना की थी। ये ध्यान रखना है कि साबरमती आश्रम की स्थापना इसी साबरमती नदी के किनारे पर महात्मा गांधी के द्वारा उन्नीस सौ पंद्रह में जब वो दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस लौट कर आए थे तब उन्होंने यहाँ साबरमती आश्रम की स्थापना की थी। ये कौन सी नदी है दोस्तों? साबरमती नदी है। इस साबरमती नदी की जो सहायक नदियां हैं उसके बारे में अगर हम बात करें तो वो है बाकल और सेई। ये ध्यान रखना है, छोटी छोटी सी नदियां हैं बाकल और सेई, ये साबरमती नदी की। लेकिन प्रश्न क्या पूछा गया था साथियों, ये ध्यान रखना, राजस्थान की वह नदी, ध्यान दें, राजस्थान की वह नदी जिसका उद्गम राजस्थान से होता है लेकिन इसका जो लाभ है वो गुजरात राज्य को होता है, जिसका फायदा गुजरात राज्य को होता है। तो इतनी सारी नदियां मैंने आपको कराई अरब सागर में, तो गुजरात में अरब सागर वाली ही आएंगी कि राजस्थान से निकलने वाली वह नदी जिसका उद्गम राजस्थान से होता है लेकिन उसका जो फायदा है वो गुजरात राज्य के लिए होता है, वो कौन सी नदी है? साबरमती नदी है। सेकंड ग्रेड के एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जा चुका है क्योंकि यह सीमा से निकलती है और थोड़ी सी बहती है बस, और थोड़ी सी बहने के बाद सीधी कहाँ आ गई? गुजरात राज्य में आ जाती है। तो ध्यान दें, ठीक है। इस साबरमती नदी के पानी को साबरमती नदी के पानी को उदयपुर की झीलों में पहुंचाने के लिए, ये ध्यान देना है, उदयपुर को झीलों की नगरी कहा जाता है, ठीक है, उदयपुर को झीलों की नगरी कहा जाता है। तो साबरमती नदी के जल को उदयपुर की झीलों में पानी पहुंचाने के लिए एक सुरंग बनाई गई है। इस नदी के पानी को उदयपुर की झीलों में पहुंचाने के लिए एक सुरंग बनाई गई है और वो सुरंग है साथियों देवास सुरंग। प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है। देवास जल सुरंग साढ़े ग्यारह किलोमीटर लंबी है साथियों, राज्य की सबसे लंबी सुरंग है। देवास जल सुरंग से इस साबरमती नदी का जो पानी है वो उदयपुर की झीलों में पहुंचाया जाता है। ये होती है दोस्तों आपके माही नदी, उसकी सहायक नदियां और दो अन्य नदियां और, जिनमें से एक कर ली हमने पश्चिमी बनास और दूसरी हमने कर ली कौन सी? साबरमती नदी। ये ध्यान रखना है। साबरमती की सहायक नदियां कौन कौन सी बताई है मैंने आपको, एक तो यानी कि सेई नदी और दूसरी कौन सी है? बाकल नदी। सेई और बाकल नदी भी इसकी ही सहायक नदियां हैं साबरमती नदी की। एक सुरंग और पूछ ली जाती है, एक सुरंग तो ये देवास सुरंग है ही है, साढ़े ग्यारह किलोमीटर है। इसका काम क्या है कि इस नदी, इसके पानी को, जो साबरमती नदी का पानी है उसे उदयपुर की झीलों में पहुंचाया जाता है। एक पर प्रश्न और पूछा जा चुका है, वो भी ध्यान रखना है, मानसी बाकल जल सुरंग, मानसी बाकल जल सुरंग भी कौन से जिले में स्थित है? उदयपुर जिले में ही स्थित है साथियों। ये होती है आपकी अरब सागरीय नदियां, कंप्लीट होती हैं मेरी तरफ से, समझ में आती हैं आपकी में, आपको अच्छा लगता है, कुछ सीखने को मिलता है, कमेंट जरूर करना, वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों तक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि उन तक भी ये अच्छी से अच्छी जानकारी और लोगों तक भी पहुँच सके।
आपके लिए इतना अच्छा कार्य मेरे द्वारा किया जा रहा है, प्रयास कर रहा हूँ अच्छे से अच्छा करने का। आपको बदले में केवल इतना चाह रहा हूँ कि बस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करें, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप फेसबुक ग्रुप में अपने मित्रों के साथ इसको शेयर करें। मिलता हूँ नई वीडियो के साथ नई नदियों को लेकर, तब तक के लिए लेता हूँ आपसे विदा। नमस्कार, जय हिंद।